Good morning students. बेटा लास्ट लेक्चर में हमने की थी एक्सरसाइज 2.5 और हम कर चुके थे क्वेश्चन नंबर 11 तक। तो बेटा आज हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 12। तो क्वेश्चन नंबर 12 में क्या है बेटा, यहाँ पर हमारे पास स्टेटमेंट दी गई है that is x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz, और इसे हमें प्रूव करना है बेटा 1/2 x plus y plus z into x minus y का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। तो बेटा यहाँ पर इसको प्रूव करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर राइट हैंड साइड को पहले क्या करते हैं बेटा, यहाँ पर कंसीडर करते हैं। तो हम राइट साइड को लेकर चल रहे हैं, तो राइट हैंड साइड क्या है बेटा, 1/2 x plus y plus z into, अब इसको ओपन करेंगे बेटा, यहाँ पे हम जो आइडेंटिटी यूज़ करेंगे वो क्या होगी, x minus Y का होल स्क्वायर हम पहले पढ़ चुके हैं, और ये किसके इक्वल होती है बेटा, x square plus y square minus x y के। तो इसके इक्वल ये होती है, इसका हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्या बेटा, x minus Y का स्क्वायर, तो इसको हम लिख सकते हैं बेटा x square plus y square minus 2xy। Same way से हम y minus Z को भी लिखेंगे बेटा, y square plus z square minus 2yz and plus z square plus x square minus 2zx। तो ये हो जाएगी हमारी बेटा। तो ये किसके इक्वल होगा बेटा, 1/2 x plus y plus z and यहाँ पर हमारे पास देखो बेटा एक x यहाँ पर है और एक x यहाँ पे है, तो इसको क्या लिख सकते हैं 2x। Same way से y भी दो बार है तो 2y square है ना, 2x square plus 2y square and same way से बेटा 2z square, और यहाँ पे क्या होगा हमारे पास 2xy minus 2yz minus 2zx। अब यहाँ पे देखिए बेटा इन सारी टर्म जो हैं इन सब में क्या है, 2 कॉमन है, तो 2 हम क्या कर लेते हैं इसमें से बाहर निकाल लेते हैं। तो हमारे पास क्या बचेगा 1/2 x plus y plus z, और इस कंप्लीट टर्म से हमने 2 क्या कर लिया, कॉमन निकाल लिया, तो हमारे पास क्या बचेगा x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. तो अब इस 2 के साथ बेटा ये 2 क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट। तो हमारे पास क्या टर्म बचेगी, x plus y plus z, x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. अब हम क्या करेंगे बेटा, अब हम जो है इस कंप्लीट टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे by x y and z. तो यहाँ पे सबसे पहले इस कंप्लीट टर्म को हम x से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर y से करेंगे बेटा, और फिर z से करेंगे। तो मैं इसको यहाँ से लिख रहा हूँ बेटा। तो हमारी टर्म क्या होगी, x into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. Same way से बेटा y के साथ भी ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे, तो y के साथ भी X square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x, and same way से z के साथ x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x। तो इसको सोल्व करेंगे बेटा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या टर्म आएगी, हमारे पास टर्म आएगी x cube plus x y square plus x z square minus x square y minus x y z minus z x square. तो ये टर्म आएगी बेटा। और फिर y की जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो y के साथ टर्म आएगी उसको हम लिख लेते हैं plus y x square plus y cube plus y z square minus x y square minus x y z minus क्या आएगा वाई स्क्वायर जेड, और यहाँ पे क्या है बेटा एक्स वाई जेड। अब इसके साथ बेटा अब z के साथ जब इसकी मल्टीप्लाई होगी तो z के साथ क्या टर्म आएगी हमारे पास, z के साथ टर्म आएगी बेटा z x square plus z y square plus z cube minus x y z minus y minus y z square minus z square x। तो ये हमारे पास क्या आएगी बेटा, टर्म आएगी। अब इसके बाद आपने ध्यान से देखना है बेटा, इसमें बहुत सारी टर्म जो है वो क्या होंगी, कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए बेटा एक्स वाई स्क्वायर यहाँ पे प्लस में है, एक्स वाई स्क्वायर यहाँ पे देखिए बेटा ये माइनस में है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट। इसके बाद देखिए बेटा एक्स जेड स्क्वायर, यहाँ पे देखिए बेटा एक्स जेड स्क्वायर, तो ये किस में है बेटा, ये हमारा जो है प्लस में है, और यहाँ पे देखिए बेटा एक्स जेड स्क्वायर ये माइनस में है, तो ये भी आपस में क्या हो जाएंगे बेटा, कैंसिल आउट। इसके बाद यहाँ पे चेक कीजिए बेटा एक्स स्क्वायर वाई ये किस में बेटा, माइनस में है, और यहाँ पे चेक कीजिए बेटा एक्स स्क्वायर वाई ये किस में है, प्लस में है, यहाँ पे ये माइनस में है और यहाँ पे में ये प्लस में है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे बेटा, कैंसिल आउट हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे चेक कीजिए बेटा माइनस जेड एक्स स्क्वायर, तो ये माइनस में है बेटा जेड एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर देखिए बेटा, यहाँ पर देखिए ये प्लस में है जेड एक्स स्क्वायर, तो ये भी आपस में क्या हो जाएंगे बेटा, कैंसिल आउट। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए बेटा वाई जेड स्क्वायर ये किस में बेटा, प्लस में है, वाई जेड स्क्वायर यहाँ पे देखिए बेटा ये माइनस में है, तो ये भी आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए बेटा माइनस वाई स्क्वायर जेड ये किस में बेटा, नेगेटिव में है, और यहाँ पे माइनस वाई स्क्वायर Minus y square z. यहाँ पे देखो बेटा माइनस, ये प्लस में है वाई स्क्वायर जेड, और यहाँ पे देखो बेटा ये माइनस में है, तो ये टर्म भी आपस में क्या हो जाएंगी, कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो ये टर्म और ये इसके साथ क्या हो जाएगा बेटा, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारे पास अब क्या बचता है यहाँ पर, यहाँ पे हमारे पास टर्म बचती है एक तो एक्स स्क्वायर, दूसरी हमारे पास बचती है बेटा यहाँ पर माइनस माइनस एक्स वाई जेड, और यहाँ से हमारे पास बचती है बेटा वाई क्यूब, और यहाँ पे हमारे पास बचती है माइनस एक्स वाई स्क्वायर, यहाँ पे जेड स्क्वायर और माइनस एक्स वाई जेड। तो इसको हम लिख सकते हैं बेटा किसके इक्वल होगा, x cube plus y cube plus z cube minus 3 of x y z, और ये किसके इक्वल है बेटा, left hand side के इक्वल। तो हमारी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के इक्वल आ जा रही है, इसका मतलब हमारा ये क्या हो गया, प्रूफ हो गया या फिर वेरीफाई हो गया। इसके बाद हम करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारे पास, if x y z is equal to 0, यहाँ पे क्या दिया गया है बेटा, if x y z is equal to 0, if x plus y plus z is equal to 0, हमने क्या करना है, शो करना है क्या बेटा कि x cube plus y cube plus z cube ये किसके इक्वल हो गया, 3xyz के इक्वल हो गया। तो बेटा इसके लिए हमें सबसे पहले आइडेंटिटी याद होनी चाहिए। तो हमने जो आइडेंटिटी पढ़ी थी, as we know x plus y plus z का होल क्यूब, तो ये वाली तो नहीं यूज़ करेंगे बेटा, यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं identity x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz is equal to x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. तो ये आइडेंटिटी हम यूज़ करेंगे बेटा as x plus y plus z is equal to 0। यदि ये टर्म हमारी किसके इक्वल हो जा रही है बेटा, ये कंप्लीट टर्म हमारी किसके इक्वल हो जा रही है, 0 के इक्वल हो जा रही है। That means this is x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz is equal to 0, is equal to 0। यदि इक्वल टू 0 हो जा रहा है इसका मतलब क्या होगा बेटा, x cube plus y cube plus z cube ये किसके इक्वल हो जाएगा, इसको उस साइड लेकर जाएंगे बेटा पॉजिटिव हो जाएगा, किसके इक्वल आ जाएगा 3xyz। तो यही हमने क्या करना था बेटा, इसमें प्रूव करना था। इसके बाद चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, Without actual calculation the cube find the value of each of the followings. तो हमने जो है इसमें कैलकुलेट नहीं करना है, लेकिन इसकी वैल्यू हमें क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। तो हमारे पास यहाँ पर क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हम कर लेते हैं। तो -12 का क्यूब प्लस 7 का क्यूब प्लस 5 का क्यूब, इसकी वैल्यू हमें क्या करनी है बेटा, कैलकुलेट करनी है। तो as we know x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz, ये किसके इक्वल होगा बेटा, x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. तो if x plus y plus z is equal to 0 है तो हम क्या लिख सकते हैं बेटा, x cube plus y cube plus z cube, ये किसके इक्वल होगा बेटा, 3 into x into y into z. तो अब यहाँ पे चेक कीजिए बेटा, यहाँ पर जो हमारी जो टर्म है, टर्म में चेक कीजिए, यदि हम x को कंसीडर करते हैं -12 और y को कंसीडर करते हैं 7 और z को कंसीडर करते हैं बेटा 5, तो यहाँ पर जो है -12 प्लस 7 प्लस 5 ये किसके इक्वल हो जा रहा है बेटा, 0 के इक्वल हो जा रहा है। इसका मतलब इसका x का क्यूब प्लस y का क्यूब प्लस z का क्यूब किसके इक्वल होगा बेटा, 3 इंटू एक्स वाई जेड के इक्वल होगा। तो इसकी जो वैल्यू होगी बेटा -12 का क्यूब प्लस 7 का क्यूब प्लस 5 का क्यूब, ये किसके इक्वल हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा 3 into minus of 12 into 7 into 5। तो इसको हम सोल्व कर लेंगे बेटा, तो इसको सोल्व कर लेंगे बेटा, ये किसके इक्वल आएगा, ये इक्वल आएगा हमारा 12 पंचे 60 इंटू माइनस ऑफ 21, तो ये इक्वल आ जाएगा बेटा माइनस ऑफ 60 6 0। तो ये क्या आ जाएगा बेटा, इसमें आंसर आ जाएगा। इसको हम सोल्व करेंगे तो ये क्या आ जाएगा बेटा, हमारा आंसर आ जाएगा। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं बेटा। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, यहाँ पर भी ये सेम आपने कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगाना है बेटा। यहाँ पे जो 28 है वो किसके इक्वल होगा बेटा, -15 प्लस -13, तो इसका भी जो है 0 के इक्वल आ जाएगा। तो हम कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे यूज़ करेंगे, x plus y plus z का क्यूब, ये किसके इक्वल होगा बेटा, 3 इंटू एक्स वाई जेड के इक्वल होगा। तो यही हमने इसमें क्या करना है बेटा, यूज़ करना है। इसके बाद हम कर रहे हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 15th। तो 15th question में क्या है बेटा, एरिया दिया हुआ है हमारे पास। तो एरिया किसके इक्वल दिया हुआ है, यहाँ पे एरिया जो दिया है हमारा वो दिया है 25a square -35a plus 12। तो ये हमारा क्या दिया गया बेटा, एरिया दिया गया है। तो अब हमें क्या निकालना है यहाँ पर, हमें निकालना है साइड्स निकालनी है। हमने क्या निकालनी है इसमें, साइड्स कैलकुलेट करनी है। तो साइड कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो ऐसे क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशन के। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या होता है, हम तो है इसमें इस तरह से इसकी जो है इसके फैक्टर इस तरह से बनाते हैं बेटा कि इनकी जब हम मल्टीप्लाई करें तो वो किसके इक्वल आना जाना चाहिए हमारा जो है इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन के इक्वल आ जाना चाहिए। 25 इंटू 12 जो है हम इनके आपस में मल्टीप्लाई करेंगे बेटा, ये किसके इक्वल होगा, ये इक्वल आ जाएगा बेटा हमारा 25 दूनी 50 और 5 3, ये किसके इक्वल आ जाएगा बेटा 300। अब हमने ये पढ़ा था कि पहले हम इन दोनों की क्या करते हैं बेटा, मल्टीप्लाई करते हैं और फिर इसके क्या बनाते हैं बेटा, फैक्टर बनाते हैं। तो फैक्टर इसके बनाएंगे तो फैक्टर क्या क्या होंगे बेटा, 2 पे जाएगा तो कितना आएगा बेटा 150, फिर 2 पे जाएगा तो कितना आएगा बेटा 75, फिर ये 3 पे जाएगा तो 15, फिर ये 5 पे जाएगा बेटा तो जो 25। तो यहाँ पे हम इस तरह के फैक्टर बनाएंगे बेटा जिनका जो सम है वो तो कितना आना चाहिए -35, और इन दोनों की मल्टीप्लाई जो है वो किसके इक्वल आ जानी चाहिए बेटा, 300 के इक्वल आनी चाहिए। तो हम ये फैक्टर जो है इसमें बनाएंगे बेटा। यहाँ पर देखो यदि हम इसकी जो है मल्टीप्लाई करें 5 3 15 और 5 दूनी 10, 10 दूनी 20, यदि हम दो फैक्टर इसके लें 20 और 15, तो बेटा इन दोनों को यदि हम ऐड करते हैं तो हमारे पास कितना आता है 35, और इन दोनों की यदि हम मल्टीप्लाई करते हैं बेटा ये किसके इक्वल आ जाता है 300 के इक्वल। तो ऐसे ही हमने इसमें बेटा क्या करना है, यूज़ करना है। तो इसको हम सोल्व करेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं बेटा 25a square, और इसको क्या लिखेंगे बेटा हम, इन दोनों का एडिशन किसके इक्वल होना चाहिए -35, तो इसको हम किसके इक्वल ले सकते हैं बेटा -20a minus 15a plus 12। तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं बेटा। देखो अब इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे -20 और -15 तो एक 35 के इक्वल होगा बेटा, और माइनस माइनस में -20 इंटू -15 इनकी मल्टीप्लाई करेंगे बेटा तो माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस, और एक इसके इक्वल हो जाएगा 300। तो ये क्या आ जाएंगे बेटा इसके फैक्टर। अब इन दोनों में देखो बेटा, इन दोनों में क्या कॉमन हो जा रहा है इसमें, इन दोनों में कॉमन आ जाएगा बेटा हमारा 5a, तो 5a common आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या बचेगा बेटा हमारे पास 5a बचेगा, और यहाँ पे क्या बचेगा हमारे पास -4। अब इन दोनों में कॉमन देखें बेटा, इन दोनों में कॉमन क्या आ जाएगा, यहाँ से कॉमन आ जाता है हमारे यहाँ पर 3, तो यहाँ पर क्या बचेगा बेटा 5a और यहाँ पर बचेगा -4। अब इन दोनों में क्या कॉमन आएगा बेटा, इन दोनों में कॉमन आ जाएगा 5a माइनस 4, और हमारे पास क्या बचेगा बेटा यहाँ पे 5a minus 3। तो हमारे पास ये जो दो फैक्टर आए हैं, इन दोनों फैक्टरों में क्या होगा बेटा, एक तो इसकी क्या होगी लेंथ और एक क्या होगी इसकी ब्रेथ। तो यहाँ पे 5a से 3 माइनस हो रहा है, मतलब इसकी वैल्यू क्या होगी, 5a से 4 माइनस हो रहा है तो इससे क्या होगी, ज़्यादा होगी। मीन्स ये क्या होगी बेटा, इस एरिया में ये किसका काम कर रही होगी, लेंथ, और ये क्या होगी बेटा, ब्रेथ। तो लेंथ और ब्रेथ दोनों हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं बेटा, कैलकुलेट कर सकते हैं। इस तरह से हमारा जो है सेकंड क्वेश्चन होगा बेटा। सेकंड क्वेश्चन में क्या है हमारे पास, 35y square plus 13y minus 12। तो पहले इन दोनों की बेटा मल्टीप्लाई करेंगे, तो इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा 12 पंजे 60 और 6 36 और 6 42, ये किसके इक्वल आएगा बेटा, 420 के इक्वल आएगा। फिर 420 के आपने ऐसे फैक्टर बनाने हैं कि उन दोनों का एडिशन किसके इक्वल आ जाए बेटा, 13 के इक्वल आ जाए, और उन दोनों की मल्टीप्लाई जो है वो किसके इक्वल आनी चाहिए, 420 के इक्वल आ जानी चाहिए। तो इस तरह के बेटा आपने इसमें फैक्टर बनाने हैं और इसको सोल्व करके देखना है। और इसके बाद हम करते हैं बेटा next question. Yes, next question है बेटा हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें जो गिवन है क्वेश्चन नंबर 16, तो यहाँ पर हमें गिवन है बेटा एक इक्वेशन और जिसमें क्या किया गया है, वॉल्यूम। क्या गिवन है हमारे पास, वॉल्यूम, और एक इसके इक्वल है बेटा 3x square minus 12x। तो ये किसके इक्वल है बेटा, 3x square minus 12x। तो अब इसमें वॉल्यूम में क्या होता है बेटा, जब हम वॉल्यूम निकालते हैं तो उसमें क्या होता है, लेंथ ब्रेथ इंटू हाइट, तो तीनों की मल्टीप्लाई होती है। तो इसमें जब हम क्यूबॉइड है हमारे पास, क्या है, एक क्यूबॉइड है, तो यहाँ पे तीनों टर्म होगी इसमें, एक इसकी लेंथ होगी बेटा, और एक इसकी ब्रेथ होगी, और एक इसकी क्या होगी बेटा, हाइट होगी। एक इसकी लेंथ होगी, एक इसकी क्या होगी बेटा, ब्रेथ होगी, और एक इसकी क्या होगी, हाइट। तो ये तीनों इसमें से हमें जो है कैलकुलेट करने। तो इन दोनों से क्या कॉमन आ जा रहा है बेटा, इन दोनों से हमारे यहाँ 3x common आ जा सकता है। तो यहाँ पर क्या बचेगा बेटा हमारे पास x, और यहाँ पे क्या बचेगा बेटा -4। तो इसमें क्या होगा बेटा, एक जो है 3, ये क्या हो सकती है बेटा, इसकी लेंथ हो सकती है, ये क्या हो सकती है इसकी ब्रेथ, और ये क्या हो सकती है इसकी हाइट। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं बेटा, इसमें तीनों जो है टर्म क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ऐसे ही हमारा जो है सेकंड क्वेश्चन होगा बेटा इसमें।